अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जी रमज़ान स्पेशल में आज हम बनाने वाले हैं पुणे की फ़ेमस mango mastani. वैसे तो ये पूना में बनती है, पर इसके टेस्ट की वजह से ये पूरे ही इंडिया में फ़ेमस है। इतना लाजवाब इसका टेस्ट आता है कि अगर आप इसको एक बार बना करके ट्राई करोगे ना तो इंशाअल्लाह आप इसके आगे कुल्फ़ी, आइसक्रीम, शेक वगैरह सब भूल जाने वाले हो। इसका टेस्ट वाकई में इतना लाजवाब आता है कि अगर आपने इसको एक बार बना लिया ना तो इंशाअल्लाह पूरे रमज़ान में आप इसको कई बार बनाने वाले हो। तो अगर आप भी इस रेसिपी को बहुत ही कम खर्च और बहुत ही कम टाइम में घर पर बनाकर टेस्ट करना चाहते हो तो इस वीडियो को बिना स्किप के एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ अपने चैनल पर शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए फिर बिना देरी किए शुरू करते हैं। mango mastani बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दस रुपये वाला गुड्डे बिस्किट का एक पैकेट लिया है। इसमें से तकरीबन बारह बिस्किट निकले हैं। इसकी जगह पे आप अपनी पसंद का कोई भी बिस्किट ले सकते हो। देखिए मैं यहाँ पे दो गिलास mango mastani बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे एक पैकेट बिस्किट का लिया है। अगर आप इससे कम या फिर इससे ज़्यादा बना रहे हैं तो फिर उसके हिसाब से आप इन बिस्किटों को कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। तो अब इन सारे ही बिस्किटों को हम मिक्सी जार में डालकर बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये अच्छे से पिस चुके हैं। अब इन्हें हम एक बोल में निकाल देंगे। देखिए गुड्डे बिस्किट में पहले से ही बटर और शक्कर दोनों होती हैं, इसलिए हमें इसमें मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप किसी फीके वाले बिस्किट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर आप इसमें दो चम्मच के करीब मेल्ट किया हुआ बटर और दो चम्मच ही आप इसमें शक्कर डाल करके इसको पीस लीजिएगा। तो चलिए अब इसको हम साइड में रख देते हैं और आम को कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम के करीब आम लिए हैं और 500 ग्राम में ये दो आम आए हैं। इन्हें बादामी आम कहा जाता है और इसी आम से पुणे में mango mastani बनाई जाती है, क्योंकि इसका टेस्ट जो होता है वो बहुत ही गजब का होता है और इससे mango mastani जब हम बनाते हैं तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो आप जब भी mango mastani बनाए ना तो आपने इन्हीं आमों का इस्तेमाल करना है, इसके अलावा दूसरे आम का इस्तेमाल नहीं करना है, वरना आपकी mango mastani का टेस्ट इतना अच्छा नहीं आ पाएगा। तो चलिए इन दोनों को मैं छील कर कट कर लेती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ कि आपने इन्हें किस तरह से कट करना है। ये देखिए दोनों ही आमों को मैंने अच्छे से छील करके कट कर लिया है। आधे आम को मैंने इस तरह से बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है और जो बाकी का बचा हुआ आम था उसको मैंने मोटे मोटे पीसेस में कट कर लिया है, क्योंकि ये जो बड़े वाले पीसेस है ना इनको हमें मिक्सी जार में डाल करके पीसना है इस तरह से। तो आप बाकी के बचे हुए आम को किसी भी तरह से कितने भी बड़े साइज़ का कट कर सकते हैं, क्योंकि बाद में तो हमें इन्हें पीसना ही है। अब इसमें हम आधा चम्मच के करीब हरी इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच के करीब शक्कर। आम काफ़ी मीठे थे इसलिए मैंने इसमें सिर्फ दो चम्मच शक्कर ऐड की है। अगर आपके आम थोड़े खट्टे हों तो आप उसमें थोड़ी ज़्यादा शक्कर ऐड कर लीजिएगा। अब इन्हें हम इतने अच्छे तरीके से पीस लेंगे कि इसमें आम का एक भी पीस नहीं दिखना चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने इसे बहुत ही अच्छे तरीके से पीस लिया है। अब इसमें हम दो चम्मच भर के मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। इससे हमारी mango mastani का बहुत ही अच्छा टेक्सचर और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। देखिए मिल्क पाउडर डालकर मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है और इसका एकदम स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है, ये आप देख सकते हैं। और इसका जो कलर है वो भी हल्का सा लाइट हो गया है। अब इसमें हम आइसक्रीम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अमूल की वेनिला आइसक्रीम ली है। आप चाहें तो आप मैंगो आइसक्रीम भी इसमें ले सकते हैं, मगर जब आप इसमें वेनिला टेस्ट वाली आइसक्रीम ऐड करेंगे ना तो इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अलग हो जाएगा और बहुत ही गजब का इसका टेस्ट आएगा। तो अगर हो सके तो आप इसमें वेनिला आइसक्रीम ही ऐड कीजिएगा। अगर ये आपको ना मिले तो फिर आप इसमें मैंगो आइसक्रीम ऐड कर सकते हैं। अब इस आइसक्रीम को हम इसमें हल्का सा मिक्स कर देंगे और एक बार फिर से हम इसको पीस लेंगे चार से पाँच सेकेंड के लिए और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। एक बार फिर से मैंने इसको पीस लिया है और आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है वो और भी ज़्यादा लाइट हो गया है। तो अब इसमें से आधे पेस्ट को हम एक बॉल में निकाल देंगे और आधे पेस्ट को हम इसी में रहने देंगे, क्योंकि आधे पेस्ट में हमें अभी और भी आइसक्रीम मिलानी है। तो ये आप देख सकते हैं कि तकरीबन आधा पेस्ट मैंने इसमें से निकाल लिया है और आधा अभी मिक्सी जार में ही बचा हुआ है। तो अभी इसमें हम दो आइसक्रीम और ऐड करेंगे। तो दो गिलास mango mastani बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरह की चार आइसक्रीम का इस्तेमाल किया है। ये आइसक्रीम आपको दस रुपये में कहीं पे भी आसानी से मिल जाती है। अगर आपको ये ना मिले तो फिर आप इसकी जगह पे घर की बनी हुई वेनिला फ्लेवर की आइसक्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए दोनों आइसक्रीम इसमें डालने के बाद हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से और फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच भर के मिल्क पाउडर। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच भर के इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। अब इसको हम फिर से एक बार पीस लेंगे। देखिए एक बार फिर से मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है और आप देख सकते हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाने वाला हमारा पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। अब इसको भी हम एक बोल में निकाल देंगे इस तरह से। आपने इसे सर्व करने से पहले तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रीज में ज़रूर रख देना है। उसके बाद ही आपने इसे ठंडा ठंडा सर्व करना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक खूबसूरत सा ग्लास ले लिया है। अब इसमें हम ये हमारे पिसे हुए बिस्किट ऐड कर देंगे। पिसे हुए बिस्किट को ग्लास में डालने के बाद हम इसको एक बार सेट कर देंगे अच्छे से चम्मच की मदद से इस तरह से। अगर आप इसमें बिस्किट नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बिस्किट की जगह पे आप इसमें सीधा मैंगो भी ऐड कर सकते हैं। तो अब इसमें हम दो से तीन चम्मच भर के बारीक चॉप किए हुए हमारे मैंगो ऐड कर देंगे इस तरह से। ये देखिए आप इसमें जितना मर्जी चाहें उतने मैंगो के पीसेस ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम आठ से दस भीगे हुए किशमिश ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे दस से बारह किशमिश लिए थे और इन्हें मैंने पानी में भिगोकर रात को ही रख दिया था ताकि ये अच्छे से फूल जाएं। ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से ये फूल चुके हैं। आप इसकी जगह पे ताज़े अंगूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मेरे पास ताज़े अंगूर नहीं थे इसलिए मैंने इसमें किशमिश ऐड कर दिए हैं। तो इन दोनों में से एक चीज़ आपको इसमें ज़रूर ऐड करना है क्योंकि इसके बिना mango mastani नहीं बनाई जाती। अब इसमें हम मैंगो का पेस्ट ऐड कर देंगे जिसे हमने आइसक्रीम के साथ बनाकर रखा था। ये देखिए इस तरह से। तो जो डार्क कलर वाला पेस्ट है ना उसे हमें पहले ऐड करना है और जो लाइट कलर वाला है उसे हम बाद में ऐड करेंगे। अब ऊपर से हम इसमें थोड़े से मैंगो के पीस ऐड कर देंगे और उसके साथ हम इसमें चॉप किए हुए पिस्ता और बादाम भी ऐड कर देंगे। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हो। अब इसके ऊपर से हम इसमें लाइट कलर वाला पेस्ट ऐड कर देंगे जिसे हमने मैंगो और आइसक्रीम से बनाकर रखा था। इस पेस्ट को डालते टाइम हमें गिलास को थोड़ा सा खाली रखना है क्योंकि अभी हमें इसमें आइसक्रीम भी ऐड करनी है। अब ऊपर से हम इसमें थोड़े से चॉप किए हुए पिस्ता ऐड कर देंगे, थोड़े से बादाम ऐड कर देंगे। जब मैंने मैंगो का पेस्ट बनाया था तो उसमें मैंने तीन आइसक्रीम ऐड की थी और एक आइसक्रीम को मैंने बचा लिया था, तो उससे हम इसको ऊपर से गार्निश कर देंगे। अब इसके ऊपर से हम थोड़े से बादाम और पिस्ता और ऐड कर देंगे और इसे और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए हम इसे एक स्ट्रॉबेरी से गार्निश करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक स्ट्रॉबेरी ले ली है, इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो देखिए स्ट्रॉबेरी लगाते ही हमारी mango mastani का लुक कितना बढ़िया आया है। तो रमज़ान में हम फ्राई की हुई चीज़ों के साथ में कुछ ना कुछ मीठा तो बनाते ही रहते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और एक बार इसे बनाकर टेस्ट करने के बाद आप मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये mango mastani कैसी लगी है। तो चलिए फिर ये mango mastani की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर ऐसी ही मज़ेदार और नई नई रेसिपी शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।